बनारस में मुख्यमंत्री बैठक करते हैं और उनकी सरकार के कैबिनेट मंत्री बैठक में शामिल न होकर लखनऊ में शिष्टाचार मुलाकात करते हैं। योगी आदित्यनाथ की बैठक में शामिल न होने वाले केशव प्रसाद मौर्य के साथ तस्वीर को ओम प्रकाश Rajbhar भी साझा कर रहे हैं और उसी टोन में केशव प्रसाद मौर्य भी दुनिया को बता रहे हैं कि वंचितों, शोषितों, दलितों, पिछड़ों पर गंभीर चर्चा और शिष्टाचार मुलाकात हुई है। ये तस्वीरें उन नेताओं की हैं जिनमें से एक नेता ने दूसरे के लिए कहा था, एगो कोईरी बा आ वहां उप मुख्यमंत्री ना चुप मुख्यमंत्री बन के बैठल बा, ओके कुल बैठे बदे सोफा छोड़ा कुर्सियों न दहना स्टूल दे दहला, हम रहती तो वह स्टूलवा खींच के।
हमने का का बताई, एक ते कोईरी बा डिप्टी सीएम, एक एक कुल स्टूलों पर बैठा दी हैं, अपना सोफा पर बैठी हैं। हम अगर होई हुआ भाई ने वह स्टूलवा उठा के मारी चार छह जने के।
तो वही ओम प्रकाश Rajbhar जी आदरणीय केशव प्रसाद मौर्य जी के साथ मुस्कुराती हुई तस्वीर साझा कर रहे हैं। ये राजनीति है, राजनीति में कुछ भी स्थायी और स्थिर नहीं होता। लेकिन इन तस्वीरों ने लखनऊ के गलियारों में घर के भीतर चलने वाले झगड़े को और उजागर कर दिया है कि क्या पिछड़े समाज के ओम प्रकाश Rajbhar, केशव प्रसाद मौर्य, अनुप्रिया पटेल, संजय निषाद मिलकर के दिल्ली के इशारे पर लखनऊ को घेरने के मिशन में अभी भी लगे हुए हैं क्या? और उधर अखिलेश यादव सदन के गलियारे में खड़े होकर बारिश में छाता लेकर बोल गए कि मानसून ऑफर अभी चल रहा है, कुछ दिन बाद शीतकालीन ऑफर भी हम देंगे।
मानसून ऑफर का मतलब ही है मानसून ऑफर, फिर विंटर ऑफ चलेगा इसके बाद।
तो विपक्ष भी ताक लगाए बैठा है कि उधर से कुछ हो तो इधर से कुछ कर दिया जाए। क्या अखिलेश यादव के ऑफर, क्या दिल्ली की रणनीति या लखनऊ की साजिश, कौन किस पर भारी पड़ेगा? या योगी आदित्यनाथ ने मुजफ्फरनगर में नेम प्लेट लिखने वाले फैसले के साथ हिंदुत्व के नैरेटिव को सेट भी किया, हेडलाइन मैनेजमेंट भी किया और सुप्रीम कोर्ट में अपना वकील भी नहीं भेजा। ये इशारा कर दिया कि लखनऊ में बैठे लोग इतने कमजोर भी नहीं कि दिल्ली की हवाओं के झोंके से हवा में उड़ जाएंगे। झगड़ा भारी है और बढ़ता जा रहा है। आज की वीडियो में जरा पड़ताल इस झगड़े की करते हैं, इस पूरे सिनेरियो की कि कौन किस पर भारी पड़ता जा रहा है। स्वागत है आपका dr laxman yadav के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। तो अभी खबर यह आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने अंतरिम रोक लगा दी कि मुजफ्फरनगर के रास्ते पर जितने दुकानदार हैं सबको अपना नाम लिखने की प्लेट लगानी होगी। मान लीजिए फल विक्रेता हैं, क्योंकि दुकानें जो स्थायी हैं उस पर तो लिखा रहता है, अमूमन दुकान का नाम, नीचे प्रोपराइटर उसका नाम लिखा होता है।
लेकिन अब सरकार कुछ कुछ ऐसा कर रही थी कि कौन बेच रहा है, दुकान पर कौन बैठा हुआ है, किसके नाम की दुकान है, ओरिजिनल नाम। तो इंडिया फ़ूड सेंटर नहीं चलेगा अब, सुरेश फ़ूड सेंटर लिखना होगा। और सुरेश की दुकान पर महेश बैठा है कि अकरम बैठा है, ये लिखना होगा। या असली खेल ये था कि महेश पासी हैं, महेश वाल्मीकि हैं, कि महेश पांडे हैं या महेश श्रीवास्तव हैं, ये भी पता चल जाए। बहुत तरह के खेल राजनीति में केवल उतना ही रंगमंच पर दिखता है जो मंच पर हो, सच्चाई उतनी नहीं होती, पर्दे के पीछे से पर्दे के सामने को संकेत किया जाता है। इस बात को बल तब मिला जब सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को रोक दिया गया और अंतरिम रोक लगा दी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि रुकिए, पड़ताल करने दीजिए, समझने दीजिए, आप भी जरा अपना पक्ष रखिए। क्यों नहीं योगी आदित्यनाथ की सरकार ने अपना पक्ष रखने के लिए एक वकील तक खड़ा नहीं किया? इसका मतलब क्या ऐसा है क्या कि योगी आदित्यनाथ इस पूरे मामले को, क्योंकि जैसे ही यह मामला खबर में आया उन्होंने यह कह दिया कि पूरे प्रदेश में यह लागू होगा, पूरे प्रदेश में। तो इसका मतलब यह कि योगी आदित्यनाथ जिनको घेरने के लिए बीजेपी के भीतर ही भीतर साजिश चल रही है, रोज यह अभी तय ही नहीं हो पा रहा है कि दिल्ली लखनऊ पर भारी पड़ रही है या लखनऊ लखनऊ पर भारी पड़ रहा है या कोई किसी पर भारी नहीं पड़ रहा है। और अभी सब हल्के तराजू में चढ़े हुए हैं, अभी कुछ भी स्पष्ट नहीं, क्योंकि बीजेपी है। कोई और पार्टी होती तो उसकी बड़ी बड़ी खबरें होती, भीतर की बात बाहर करने वाले लोग आ जाते, सूत्रों के जरिए घर का छोटा सा झगड़ा तिल का ताड़ बनाकर पेश किया जाता और मीडिया पर विजुअल को मोबाइल कैमरे से बनकर आ जाते। बीजेपी में ऐसा नहीं हो रहा, ना किसी की हिम्मत है। बुलडोजर अभी भले ही रुक गया हो, पेपर लीक पर नहीं चल रहा है बुलडोजर, क्योंकि शिक्षा मंत्री ने कहा पेपर लीक ही नहीं हुआ तो बुलडोजर चले किस पे? तो अभी रह रहा है, जहाँ बाढ़ उड़ा गई है वहाँ खुदाई कर रहा है। जैसे सूरत में बुलडोजर थोड़ा खड़ा है कि सड़क पर पानी भर गया है तो उसको थोड़ा ठीक कर रहा है। पहाड़ धंस रहा है क्योंकि पहाड़ों की चिंता किसी को नहीं, विकास के नाम पर पहाड़ भरभरा के गिर रहा है, बुलडोजर रास्ता साफ कर रहा है। जब मौका आएगा बुलडोजर किसी के घर पर चलेगा। तो वह भी शांत बैठा हुआ है क्योंकि अभी तक बीजेपी ने सब कुछ कंट्रोल किया हुआ है। आपको याद है समाजवादी पार्टी के घर का झगड़ा, छोटी छोटी बातों को इतना बड़ा बना बनाकर पेश किया गया। खुद अमित शाह जी का आप गूगल करके पढ़िएगा, एक बयान वायरल हुआ था कि हमने एक झूठ बोला कि जब नेताजी मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव जी में झगड़ा हुआ तो हमने एक झूठ बोल दिया और व्हाट्सएप पर वो पूरा चल गया। सुबह हमने कहा नहीं नहीं वो गलत खबर थी, हम छोड़ देते हैं। गलत खबर वाला खबर लाखों लोगों तक नहीं गया। फेक न्यूज से कैसे उसका फायदा हमें राजनीतिक मिला और खूब मिला, ये अपनी मीटिंग में उन्होंने कहा। तो व्हाट्सएप ग्रुप की वो महत्ता बता रहे थे। असल में कोई और पार्टी होती तो घर के भीतर के इतने वीडियो आ जाते, इतने झगड़े सामने आ जाते, इतनी कहानियां आ जाती, लेकिन बीजेपी है तो कहानियां नहीं आ रही हैं। लेकिन मीडिया में कुछ खबरें तो आ जा रही हैं। तो क्या उस झगड़े को बैलेंस करने के लिए, अपनी ताकत दिखाने के लिए, अपने नैरेटिव को फिर से केंद्र में रखने के लिए योगी आदित्यनाथ ने फिर से हिंदू बनाम मुसलमान या शुचिता की बहस छेड़ी, जिसका लाभ योगी आदित्यनाथ को मिल गया। भले ही सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी, लेकिन भीतर भीतर योगी आदित्यनाथ जो संदेश देना चाह रहे थे अपने उन लोगों को जिनको कल तक तो योगी बड़े प्यारे लग रहे थे, हिंदुत्व के पोस्टर बॉय हैं, लेकिन आज जब वही विकल्प बनने लगे तो जो और भी मल्टीपल ऑप्शन चॉइस थी तो दूसरे ऑप्शन को बुरा लगने लगा कि ये ऑप्शन यहां कैसे आ गया। तो ये खेल बीजेपी के घर में चल रहा है। तो एक नैरेटिव तो ये है कि इस पूरे मुजफ्फरनगर में नाम टांगने के प्रकरण से योगी आदित्यनाथ ने अपनी हिंदुत्व की नैरेटिव को सेट किया, अपनी ताकत को दिखाया, अपनी गोलबंदी मजबूत की, मीडिया में बहस के जरिए हेडलाइन मैनेजमेंट कर लिया, बहुत तरह के काम कर लिया। लेकिन फिर हेडलाइन में कुछ और चीजें दूसरे खेमे की तरफ से भी आ रही हैं और वो झगड़ा ये दिखा रही है। असल में बनारस में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एक बैठक रखते हैं और उस बैठक में सुभासपा प्रमुख और कैबिनेट मंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार में ओम प्रकाश Rajbhar शामिल नहीं होते। और ठीक उसी दिन वो लखनऊ में डिप्टी सीएम, जिसे वो कल तक उप मुख्यमंत्री नहीं चुप मुख्यमंत्री कहते थे, ये वही दोनों की तस्वीरें मुस्कुराती हुई सामने आई हैं। क्या गजब की मुस्कुराहट है। और पुराने भाषण अगर ना सुने हो तो सुनिएगा। एगो कोईरी डिप्टी सीएम बनल बा, आ ओके कुल बैठे बदे स्टूलवा दे देता हूं, सोफो न मिलल कुर्सियों न मिलल, हम रहती तो वह स्टूल उठाए के। योगी सरकार में मंत्री ओम प्रकाश Rajbhar जी का बयान है आदरणीय केशव प्रसाद मौर्य जी के लिए। राजनीति है, इसमें अध्याय बनते हैं, बदल जाते हैं। तो ये वही दोनों लोग हैं जो चुप मुख्यमंत्री के साथ बोलने वाले ओम प्रकाश Rajbhar मुस्कुराती हुई तस्वीर साझा करके यह संकेत दे रहे हैं कि वो किसके साथ खड़े हैं। लामबंदी घर के भीतर तेज हो रही है और मीडिया की खबरों को माने तो एक हफ्ते के भीतर दूसरी बार ओम प्रकाश Rajbhar जी केशव प्रसाद मौर्य जी के साथ दिखे हैं और उनसे मुलाकात की उनके घर जाकर। पिछले रविवार को भाजपा प्रदेश कार्य समिति की बैठक में केशव प्रसाद पहले ही बोल चुके हैं, सरकार से बड़ी संगठन, तो सरकार से बड़ा संगठन कहने वाले केशव प्रसाद मौर्य से मिलने चले गए और ऐसा लगता है कि खुला समर्थन देने गए हैं, भैया बढ़ा आगे, हम बाड़ी तोहरे पीछे, और दोनों भाई मिलके पटखनी दे देवल जाए। दोनों जने ओबीसी, दोनों जने के लखनऊ वाला ना पसंद करेला, हमके हरले के बाद मंत्री ना बनैले बड़ा दिन ले, तो उप मुख्यमंत्री हुआ तो चले ना, तो के मंत्रालय ना, तो के अधिकारी ना, और दिल्ली से हमने के ऊपर हाथ बा, अच्छा चला दोनों भाई मिलके। शायद ऐसी ही कोई बात सुहेल देव Rajbhar पार्टी के ओम प्रकाश Rajbhar जी और उप मुख्यमंत्री के बीच, और उसको खुद उन्होंने तस्वीरों को पोस्ट किया कि आज लखनऊ के सात कालिदास मार्ग स्थित कैंप कार्यालय में उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य से आत्मीय भेंट की और विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की। और दोनों ने वो तस्वीर तथागत बुद्ध बीच में, देखिए भाई विचारधारा की बात तो करनी पड़ेगी ना, क्योंकि दूसरी तरफ अखिलेश यादव का पीडीए तैयार बैठा है, अखिलेश यादव का पीडीए संविधान का नैरेटिव लोगों तक अपनी बात पहुंचा रहा है, तो ये बात तो करनी पड़ेगी और इसलिए ये बात आई। बाद में एक बयान में बताया गया कि ओम प्रकाश Rajbhar ने सोमवार की शाम को उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य से मुलाकात की उनके सरकारी आवास पर, और इस मुलाकात में वंचितों, शोषितों, दलितों, अल्पसंख्यकों, पिछड़ों की समस्याओं और समाधान पर दोनों नेताओं की चर्चा हुई। वाकई तो अनुप्रिया पटेल जी को भी बुलाना चाहिए था, चिट्ठी तो उन्होंने भी लिखी, संजय निषाद जी भी, हो सकता है बाद में मिल रहे हो, आगे पीछे मिल रहे हो, एक साथ सब नहीं मिल रहे हैं अभी। संजय निषाद जी भी कह रहे हैं आरक्षण के साथ जिसने तालमेल ठीक नहीं किया उनकी सरकारें चली गई। तो याद रखिएगा अखिलेश यादव का पीडीए, अखिलेश यादव उनका पीडीए और उनके पीडीए पर जनता का यकीन, और बीजेपी अपना काम कर नहीं पाई। इनका जो सामाजिक न्याय का मुद्दा है वो बुरी तरह घिर चुका है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती एक सैंपल है और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आज तक न्याय न मिल पाने के चलते बुरे फंसी है बीजेपी। और उनके पिछड़े नेताओं को लगता है कि करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। ये ओबीसी, एससी, एसटी कम्युनिटी के लोग संविधान को लेकर सजग हो रहे हैं, बाबा साहब अंबेडकर को लेकर सजग हो रहे हैं, इनके बीच चेतना बढ़ रही है, इनके अधिकारों की मांग बढ़ रही है, ये अपने अधिकारों को लड़ के लेने वाले बन रहे हैं। तमाम तरह की बातें इन लोगों के बीच आ रही हैं।
तो अब उस सुगबुगाहट को तेज किया जा रहा है। और दूसरी तरफ दिल्ली वो चाहती है कि सवर्ण वर्चस्व के तोड़ा जाए और पिछड़े और दलित, और दलितों में भी नहीं, अभी बहन जी हैं तो वो अपना काम कर ही रही हैं, पिछड़े वर्चस्व को खड़ा किया जाए, इसलिए ये चर्चाएं तेज होगी। खुद जो जो तस्वीर ओम प्रकाश Rajbhar ने पोस्ट की, वैसी तस्वीर केशव प्रसाद मौर्य ने भी पोस्ट की और ठीक उन्होंने कहा कि कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश Rajbhar जी से आत्मीय भेंट और विभिन्न बातों पर, विषयों पर चर्चा। तो राजनीति में एक एक चीज का संकेत बड़ा गहरा होता है। केशव प्रसाद मौर्य बैठक में नहीं पहुंचे, ओम प्रकाश Rajbhar बैठक में नहीं पहुंचे, जिला पंचायतों की बैठक होनी थी दिल्ली में, इसलिए यह सब काम किया गया। इस तरह के तमाम सवालात लोगों के जहन में आ रहे हैं कि भैया क्या सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है क्या, और ऐसे में कैसे ये सारी चीजें आगे बढ़ती हैं और उत्तर प्रदेश के घर के झगड़े को कितना आगे बढ़ाती हैं, इस पर नजर रखनी होगी, क्योंकि दिल्ली में बैठे लोग, उनके सामने योगी आदित्यनाथ एक चुनौती बने हुए हैं। उन्होंने अपनी युवा वाहिनी को अंदर अंदर खाने खूब व्यवस्थित किया, तेज तर्रार किया, ऑर्गेनाइज किया है। और बड़े दिन से दिल्ली में, पता है आपको, गुजरात से एक आदमी को दिल्ली बुलाया गया और रिटायर कराया गया, नौकरी वीआरएस दिलवाया गया और दिल्ली से लखनऊ भेजा गया। लखनऊ में मकान नहीं मिला रहने का, और पता चला था उनको उप मुख्यमंत्री बनाने की बात थी, उनको कंट्रोल करने के लिए भेजा जा रहा था, लखनऊ ने बनाया ही नहीं। दारा सिंह चौहान ओम प्रकाश Rajbhar को मंत्री बनाने की बात कहते रह गए, लखनऊ ने बहुत देर में बनाया जब चुनाव सर पे आ गया, आचार संहिता लग गई। तो झगड़ा कोई नया नहीं है, लेकिन यह जो ताकत लखनऊ ने दिखाई है, यह जो ताकत योगी आदित्यनाथ ने अर्जित कर लिया, हर जिले में जो पुराने ठाकुरों के अपने लोग थे, उन ठाकुर समाज राजपूतों ने खूब ताकत अर्जित की, योगी आदित्यनाथ ने उनकी मदद की है। हर जिले में ऐसे ताकतवर लोग जो पैसे से ताकतवर हैं, जिनको खूब पैसा कमाया गया, पैसे के सारे विभाग इनके पास है। केशव प्रसाद मौर्य आखिरी में तो ये मांगने लगे कि गृह मंत्रालय दे दो, अच्छा पीडब्ल्यूडी जितिन प्रसाद के बाद खाली हुआ हमको दे दो, कुछ भी नहीं मिला। और इससे अपने लोगों को ताकतवर बना करके योगी आदित्यनाथ ने अपना प्रभाव बना लिया है हर जिले में ताकतवर नेताओं को। बाकी कोई पैसा कमाया नहीं तो बाकी लोग भी मीडिया में आके नाराज हो रहे हैं। गोलबंदी योगी आदित्यनाथ के खिलाफ बहुत ज्यादा है बीजेपी में, लेकिन डर रहे हैं सब कि नुकसान कितना होगा, क्योंकि हिंदुत्व का पोस्टर बॉय अगर उसे छड़ा गया, वो ऑलरेडी आरएसएस में कभी नहीं रहे। योगी आदित्यनाथ का आरएसएस से कोई रिश्ता नहीं रहा, अपने दम पर अपनी राजनीति से उन्होंने बीजेपी में जगह बना ली।
अपने दम से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बन गए, अपने दम से उत्तर प्रदेश में दोबारा मुख्यमंत्री बन गए। ये ताकत योगी आदित्यनाथ ने अर्जित की है, उनको छेड़ना बीजेपी के लिए मुश्किल पड़ रहा है, इंजन टकरा रहे हैं आपस में। लेकिन दिल्ली में भी बैठे लोग जिन्होंने बड़े-बड़े लोगों को किनारे लगा दिया, बहुत बड़े-बड़े लोगों को, तो दिल्ली के गलियारों में चर्चा है कि शाह ने मोदी जी को कन्विंस कर लिया है कि भैया देखिए ये ठीक नहीं हो रहा, लेकिन समय अगर मान लीजिए देर होगी तो गुजरात में, महाराष्ट्र में चुनाव है, हरियाणा में चुनाव है, बड़े-बड़े राज्यों में अगर चुनाव हार गई बीजेपी, जिसके आसार ज्यादा दिख रहे हैं, हरियाणा में बीजेपी के हारने के आसार दिख रहे हैं, महाराष्ट्र में भी हारने के आसार ज्यादा हैं अगर निष्पक्ष और ठीक से चुनाव हो गया तो, क्योंकि दोनों जगह बीजेपी की हालत खराब है। और अगर दोनों राज्य चुनाव हार गए तो दिल्ली वाले लोगों को और मुश्किल होगी कि यूपी में सीएम बदले तो बदले कैसे। और यूपी का सीएम इस बात को टालने में अभी कामयाब हो रहे हैं। वो अपनी ताकत से, अपनी रणनीति से, अपनी इस पूरी राजनीति जो उनके खिलाफ हो रही थी उसको टालने में पीछे कामयाब हो रहे हैं। इसलिए फिर से पिछड़े नेताओं को, उत्तर प्रदेश के भाजपा के पिछड़े नेताओं को और भाजपा के सहयोगी दल के ओबीसी नेताओं को काम पर लगाया जा रहा है, बार बार उन्हीं को आगे किया जा रहा है। और इस बात को फिर से इन तस्वीरों और इस खबर के जरिए समझना चाहिए। घर में झगड़ा थमने का भी नाम नहीं ले रहा और देखना है झगड़े में कौन किस पर भारी पड़ता है। फिलहाल हर आदमी में होते हैं 10-20 आदमी, जिसको भी देखना हो कई बार देखना, और जब राजनीतिक आदमी हो तब तो कई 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 बार देखना। ये वही ओम प्रकाश Rajbhar हैं, ये वही केशव प्रसाद मौर्य हैं, ये वही योगी आदित्यनाथ हैं, ये वही अमित शाह और नरेंद्र मोदी हैं, और ये वही झगड़ा है जो कुर्सी के लिए लगातार राजनीति में होता चला आया है। बीजेपी बहुत दिनों तक इस झगड़े को मीडिया की खबरों से दूर रखने में कामयाब होती रही है, लेकिन अब वो झगड़ा भारी पड़ रहा है। लेकिन तय कर पाना मुश्किल है कि कौन किस पर कितना भारी पड़ रहा है। आप भी नजर बनाए रखिए, हम भी नजर बनाए रखेंगे और विश्लेषण करेंगे, क्योंकि इन सब का रिश्ता सीधे जनता से है और जनता को अपने आंख और कान खुले रखने चाहिए। फिर मिलेंगे, तब तक अगर ये बातचीत पसंद आ रही हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और जाते जाते घंटी की बटन दबाना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे किसी और टिप्पणी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।